नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशी की बारे में तो दोसों और आपकी भी राशी कन्या है तो दोसों आज के इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक जिया दोस्तों आप शबी को बता दे कि इनके आजाने शे आपके जूनकाल में हुआ खुशियां आपको मिलेंगी जिनें आपने कभी शपने में भी नहीं सोचे होंगे शाथ उनके नाम भी बताने वाले हैं हमें एक एशी स्तरी एशी महिला एशी नारी या फिर्योंक है तो एशी औरत के बारे में बात करने वाले ही जो कि दोस्तों आपकी राशी के लिए कल्योंकी सबसे अच्छा जिवन शाती है जो कि आप शेर खुब प्यार करती है शच्चे दिल से आप शे प्यार करती है जिया दोसों और इस तरीका शाथ होने शे आप शिभी का घर बिल्कुल श्वर्ग बन जाएगा दोसों आप शिभी को बता दे कि यह मैला आपको नीचे नहीं बलकि लोट चायों तक ले कर जाएगा दोसों अगर आपको इस मैला का शाथ मिल जाए तो दोसों यह आपको कडोरों के मालिक बना देंगे राजा की गदी पर यह मैला आपको बेठा शक्ती है जिया दोसों तो दोसों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिश ना करें और दोसों शुरूच लेकर अंद तक जरूर देखेगा तबी दोसों आप वीडियो को अच्छी तरह के शेशे शमझ पाएंगे कि आखिरे कौन शाहिस तरह आपकी जुनकाल के लिए शब से अच्छा जुबन शाती है और दोसों इनका शात यदि आपको मिल जाए तो दोसों इनका हाथ आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए दोसों या कुछ ऐसे लोग हैं जिनका अगर आपका शात मिल जाए तो दोसों आपकी जिन्दगी श्वर्ग बन जाएगी जिए उनमें चल रही शारी परिशाणियां कर शब को het ho जाएंगे और पिछले कापी शुमे से, चन चीज़ों को लेकर आप परिशान होते हैं दोस्टों मा दीरे दीरे खत्म हो जाएंगे दोस्तों अगर आपका पार्टनर अगर आपका जीवन शाती इस राश्री का है तो दोस्तों यकीन मानिए कि आप शब से ज़्यादा भागेशाले इंसान हैं क्यों दोस्तों या लोग आपको जुनकाल में सच्चा प्यार करने के शाथ साथ आपके उपर सच्चा विश्वास भी करते हैं इसली दोस्तों आज का यहाँ वीडियो को आप शोबी के लिए बहुत जादा महट पूं बहुत ज्यादा खाश और बहुती ज़्यादा जरूरी रहने वाली है इसली दोस्तों आप विडियो को बिलकुल हीं मिशना करें और इन्ये शुरू शनले करyi शिरू ज हैं तो दोस्तों चेंग को भी सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और दोस्तों कमेंट बॉक्ष में सच्ची मंस्य जय शनीदेब लिख दें बगवान शनीदेब का अशिरवाद आप शिवी को प्राप्त होगा आपके घर परिवार वाल चला भी जाए तब दोस्तों आप अपना शाहस को नहीं चोड़ते हैं सब कुछ तहस नहस भी हो जाए तब ही दोस्तों आपने आत्मिश्वास को आत्म शम्मान को कभी नहीं खोते अगर कोई काम करने की ठान ले तो दोस्तों आप चैन शे नहीं बेटते आप लोग जिद्ध किश्म के व्यक्ति होते हैं और आप उस काम को यानि जो काम आपने ठान लिया है उसे दोस्तों पूरा करकर ही छोड़ते हैं पूरा करके ही दम लेते हैं अगर किसी से सच्चा प्यार की बात करें तो दोस्तों अगर आप में जुनकाल में किसी से सच्चे प्यार क तसो के श्यक्राद को अपने pot लगा लेते हैं कापी स्यद्विक बातों को आपने दिल पर भी कुछ बात दोस्तों कुलس olho तब बहुत ज़्यादा लग जाता है जब कोई दूसरा व्यक्ति जिसको आपने अपना शमज कर उसके लिए शबकूच किया है दिन रात उसके लिए एक कर दिया है और दोस्तों अंत में वही इंशान आपकी रिश्पेक्ट ना करे आपकी खिल्ले अनुड़े लग जाए आपकी फिलिंग को हट करने लग जाए यानि कि दोस्तों आपको कोई शमजने ही ना लगे एशे भी बहुत लोग हैं जो आपशे अपना मतलब निकालते हैं और आपको इस्तुमाल करने की बाद छोड़ देते हैं यानि कि दोस्तों जब उनका मतलब आपशे निकल जाता है जब उनका काम हो जाता है तब दोस्तों वह आपशे किनारा कर लेते हैं दोस्तों आपशे भी को बताना चाहेंगे कि किसी से प्यार करना और किसी से प्यार बाटना वो तो आपकी राशी बालों से शिखे बिना किशी के शुआरत के आप लोग दुसरों का भला करते चले जाते हैं दोस्तों यहाँ तक तो ठेक है लेकिन बूरा आपको तब लगता है जिन के लिए आपने शब कुछ किया है दोस्तों अंत में उन्हें ने ही आपको ठुगरा दिया आप शे किनारा कर लिए दोस्तों आप शे बात भी करना बंद कर दिये आपके हर चीजों को इगनोर करने लग जाए दोस्तों आपकी प्यार बिरी जिन्दगी जो है वो रूठने और मनाने में भी अभी तक चल रही है दोस्तों आपके शाद अक्षर एशा देखा गया है कि आप एक प्रोबलम श्री बाहर निकलते हैं और कोई दुशरा प्रोबलम आकर ख़ड़ा हो जाता है दोस्तों आप हमें कमेंड करके बताईजिगा क्या में यह श्रब गलत पर रहा हूँ आपके शाद ए श्रुप कुछ नहीं हो रहा, अपनी राय हमें कमेंड करके कमेंड के दिवरा जरूर बताईएगा और दोस्तों आप लोगों को तो एशे में खुशियों की कमी नहीं होती कि वो दोस्तों आपका जो भगवान है इतना बड़ा है कि दोस्तों आपको शब कुछ देता है जो आपकी जुरत की चीज़ें होती है पर शब कुछ आपका हिश्वर आपको दे देता है लेकिन दोस्तों प्यार के मामले में जिन लोगों से आप आश लगाए बेड़ते हैं वही लोग आपको किनारा कर जाते हैं और एशे एक बार नहीं बलकि दोस्तों बार बार एशा ही होता है मानों कि दोस्तों आप लोग प्यार के लिए बने ही ना हो लेकिन दोस्तों एशा ख्याल अपने दिमाक्षी निकाल देजी आपको मैं बता दूं कि दोस्तों हमेशा एक जिद्धी व्यक्ती ही इतिहास रच्ता है और आपकी राशी वाले तो जिद्धी भरे होते हैं जिद्धी में आपके पास जितनी भी परिशन आए दुख आए टेंशन आए हर मुश्किल का शामना आपने हशकर किया है हिम्मत कभी आपने नहीं हारा किशी भी चीज को पाने के लिए आप उम्मिद नहीं जिद रखते हैं यही आदत आपको दूसरों से अलग बनाता है दो दूसरों आप शवी को बिदा दें कि दुश्मनों की चोड तो आप खुशी खुशी शह लेते हैं लेकिन दूसरों आपका दिल तब बहुत ज़्यादा टूट जाता है जब कोई आपका अपना ही आपको चोड पहुँचाता है दोस्वों खैर जो हो चुका अब तो वह हो चुका लेकिन दोस्वम आने वाले श्मय में आपको बहुत कुछ जरुरी चीजे का ध्यान रखनार है जियां दोसोरो उस्समें जरुरी और पहली चीज आती है कि दोस्वम आप से मुथ्य की बहुत ज़्लदी भरोशाह नहीं करना है जिया दोस्वम motion को बता दें कि यदि आप लोग शिंगल हैं, यदि आपकी शादी हो चुकी है, या फिर दोस्तों आपकी शादी किशी के शाथ होने वाली है, तो दोस्तों आपको कौनशा व्यक्ति है, कौनशी लोग है, कौनशी औरत है, कौनशी नारी है, कौनशी महिला है, या फिर वह कौनशी नाम व बना शक्ते हैं जिया दोसों शब से पहली चीज है जिसकी आपको जनकारी लेना चाहिए कि आपकी राशी वालों को इस तरी की शुंदर्ता को देखकर बिवा करने नहीं लेना चाहिए जिया दोसों आपको यह बात शुमझनी होगी कि इस तरी की शुंदर्ता को लेकर जो भ बात बताना चाहेंगे कि विवाव के लिए ज़्यादा जरूरी है कि उसके खुशूपुति को ना देखकर उसके गुन को देखा जाए जया दोस्तों इसके विविद इस तरियों को भी अपने ज्यून जोर जबस्तित से किया गया अगामी विवाव भुश में काफी शिकायति उत्पन कर शकता है यह बात आप भी जानती होंगे कि दोस्तों बैवाई के जीवन में यह निरले आपके लिए बड़ा शमश्या खड़ी कर शकती है इसलिए दोस्तों अगर कोई इस तरी आपशी बह जगड़ा भी हो जाए तो भी दोस्तों उन्हें आपको नहीं चोड़ना चाहिए क्यों दोस्तों आपको प्यार करने के वज़शी एसे इस्त्रियों को आपके और आपके परिवार की खुश्यों की भी परवा होती है इसलिए दोस्तों एशी इस्त्रियां व्यक्ति को कभी भी उदाश और निराश नहीं देख शक्ती, यहाँपर दोस्वों आप शिभी को एक बात और बता दें कि पुर्श के शाथ साथ इस्तरी को भी धर्म के परती आस्ता रखना जरूरी है, जिया दोस्वों आपको बता दें कि जोती शाथ के नुशार इस्तरी शिविवाक करने जा रहे हैं तो दोसों सबसे पहले यह देखना चाहिए कि वह इस्तरी धर में अस्ता रखती है या फिर नहीं दोसों आपको इस तरियों पर बिश्वास करना चाहिए जो कि आप में अपने पिताओं को देखे और आप भी उसे उसके पिता की तरह आप शमान करें उनका ख्या नहीं हो लेकिन हमेशा ऐसे ही आप करें जिसके लिए आपका शुभाव सबसे ज्यादा महत रखता है क्यों दोस्तों उम्र बित जाने पर शुंदरता तो कम हो जाएंगी और फिर शुंदरता पर मिटने वाली इस्तरी आप से कटने लग जाएंगी उनका मुह भंग हो चाहिए जो कि किशी के शाथ प्रेम शमन में पहले शेही ना जुड़ा हो क्यों दोस्तों अगर आप दवाव डालकर या फिर जोड़ जबस्ती करके उनके शाथ बिवा कर लेंगे तो दोस्तों यह इस तरी का मन अपने प्रेमी के ही और रहेगा और दोस्तों पूरे मन शे प्रेम हो और वह उसकी प्रवा करती हो तो दोस्तों यह इस तरी का शाथ आपको कभी भी नहीं चोड़ना चाहिए उसके शाथ चाहिए भश में कितने बे जगड़े क्यों नहीं हो दोस्तों कितने भी लड़ाई बात क्यों नहीं लेकिन दोस्तों उस इस तरी का शाथ आप करना उत्तम रहता है दोस्तों अगर हम याश में उन महिला की नाम की बात करें वह कौन शे नाम की औरत है जो कि आपकी जिन्दगी को बदल शक्ती है जो कि आपके लिए शब से ज्यादा लग्की शब से ज्यादा भागी शाली शाबिद होती है तो दोस्तों उस इस्ति के ना M N S G R और इसके शायद दोस्तों उश पुरुष का जो नाम है जो कि इस तरियों के लिए शबशे बेश्ट है शबशे लग्की है नाम है C R G S A M P I H तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज के यह वीडियो आप शुपी को फ़शन आया है दोस्तों आप शुपी से निवदर है कि यह दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि दोस्तों और एशी अधिक जनकरिया हम आप तक सबसे पहले पहुचा सके धन्यवाद